अचानक से पता नहीं कोन पीछे से आया औरेंज क्लर का टीशर्ट प्याना हुआ था वो हामला किया मेरे को कुछ देर बाद लाने के लिए जाक वहां पर टैंस करने लगा डीजे जा रहा था तो फिर ना उसको कहां बलेड मार दिये कटर मार दिये मुझे तो कुछ भी पता लोग दुबारा भोले खुड गिर रहना तो मैं सट वर्ट देखा तो पूरा सट फटा हुआ था और हाथ वाज सब कटा हुआ था मेरा बेटा हम तीन दिन से आरहा है रहा है न कोई पुछी नहीं आया पती भी आ नहीं है गाहों में रह रहे हैं लेकिन हम लोग कितना रहा है दुर्ग भिलाई शहर में खासकर आया है जहां पर केनाल रोट के पास रहने वाले के रहने वाले एक शक्स जो अनुमान जनमोच सा हो रहा था रैली निकल रही थी उसमें नाचने जाते हैं डांस करने जाते हैं कि तभी अचानक से कोई शक्स आता है पीछे से और चला मार देता है और उसके बाद वहां से चले जाता है उन्हें पता नहीं किसने मारा उनका कोई पुराना किसी से लाड़ाई जगडा नहीं कोई रंजिश नहीं आखिर ये दुर्ग शहर में बिलाई शहर में हो क्या रहा है लगातार आप अस्पतालों में जाएंगे तो क कब आपके उपर कब हमारे उपर कटर चल जा इसकी भी कोई गारंटी नहीं फिलाल जिस लड़के के उपर ये सारी चीज़े हुई है उनकी मां से हम बात कर रहे हैं और उनसे जानते हैं इनके लड़के से भी हमने बात करने की कोशिश की उन्होंने जो बयान दिया वो क्या हुआ कि उसके साथ हुआ कुछ नहीं सर वो गया था एक रोल लाने के लिए और जाको हां पर टैंस करने लगा डी जा रहा था तो फिर उसको कहां ब्लेड मार दिये कटर मार दिये मुझे तो कुछ भी पता भी नहीं है एक गारब जरातिक लड़का कॉल आया मुझे ब दोक्टर कॉल किया बोला आपका बेटा भरती है मेडम जल्दी सहाप आजा उसको जादे लग गया तो मैं गई तो मैं देखी मैं बेटा के पूरा फेट फटा हुआ था और हांस भी कटा हुआ था फिर हुए मैं हिम्मत करिक वहां उसका वीडियो बनाई वीडियो बनाकर फिर उन्हों ने रिपोर्ट लिखे उसके बाद मैं घर आ गई घर आने बाद मैं बेटा के पास आई हूं अभी तेन दिन से में हां पड़ी रह रही हूं कोई करवाई रही हूं कोई कुछ कहीं कुछ नहीं हो रहा है आज पास के लोग भी आना जाना थ्री पापीे आखिले काना हुआ कैसे हो रहा है बस मैं आईपर खाना खाती हूं और जो गर्मेंट से मिलता है वाहर से लाती हूं मैं हाई पर रह रही हूं कोई नहीं में देखने में अभी ट्राम क्या करता था मैं बेटा है या बड़ी नेता लोग आते हैं अभी एलेक्षान होगा सब हमारे घर आएंगे वो देने के लिए लेकिन हमारा बेटा हम तिन दिन से आ रहे हैं न कोई पुछी नहीं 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 है लेकिन हम लोग कितना कश्ट चेलें यहां पर रहे कि हम जाने फिर मुझे एक जन से आपका नमर मिला आपको बुलाएं ऐसा होना चाहिए क्या तो अभी आपने चाहिए इससे पहले कोई जघड़ा था कि 1978 जपने में रहते हैं वो इूंट नहीं करते हैं बहांतो तो नहीं बोलते हैं कि तुम जुलूस निकालो बोले कभी किसी को नहीं बोले जो इतना पैसा बेरवाद करते हैं लाकर इधर से उधर से गड़ी वह माटो लोगों को शेवा करो ना पी जुलूस क्यों निकालते हैं उस चाहिए मेरे ख्राइब से जुलूस बंद होना चाहिए यह नहीं तो फिर इतना फोर्स बुलाओ किशी कुछ ना हो प्रशासंद से कोई नयाया चाहती है है कि मैं नयाया चाहती हूं को पकड़े उनको क्यूं मारा खर मिये जाना चाहते हैंगर मेरा बेटा क्या गल्ती थ कुछ गल्टी किया होगा तभी नमारा कौन मारा मैं उसको देखना चाहते हूं कि मेरा बेटा के तिपेट है मी से कौन मारा डाक्टर बोला थोड़ा सौर लगता ना उसको पूरा पेट फड़ जाता कल सोन्यों कराफी हुआ है एक्ट रह हुआ है पूरा पता चला है यह कोई जो इनको तकलीफ है उसको सुनने वाला कोई नहीं है इन्होंने हम से कांटेक्ट किया हमें बताया किस तरह की हालाथ है तो हम ततकाल है हम पर पहुआँ बात्चीट के अब इनके लड़के से हैं जब हमने बात कि तो वो क्या कोछ कह रहे हैं वो दिखाता हूं मैं करी कि मेरे कुछ देर बाद मेरे वहां के आँट पास के जितने भी ती लोग attract थे ख़ुदा गीर रहा है मैं सोचा पसीना है जब उलोग दुबारा भोले खुन गीर रही ना तो लोग मिर ले जाके गिंदोडी ले गये गिंदोड़ी वाला मना कर दिया पिर उपलम आपकाइए फिर वहां से दुरूग रिफेर कर दिये दुरूग में उप्चार चल रहा है मेरा नाम है सौरब पटिल कितनी उमर है 23 ताल उमर है मेरी और किसी से कोई जगड़ा विवाद नहीं है मेरा काम करते हैं मैं हैवी ट्रांसपोर्ट में गाड़ी चलाता हूं टेलर रहना कहा होते घर पे मैं हूं सबसे बड़ा मेरा चोटा भाई है और एक मम्मी है मेरी और देदी का साधी हो गया तो यह पूरा मामला हन्मान जन्द मुच्सव हो रहा था वहां पर जो डीजे चल रहा था डीजे में अचानक एक शक्स आता है और उसके बाद जिसकी हालत ऐसी है कि जिसक क्राइम हब कहलाने के लिए आतूर हो चुका है क्या इतने क्रिमिनल बढ़ गया है कि वह क्राइम हब कहलाने लगेगा यह चिंता का विशह है और इसी विशह के साथ फिर से आएंगे अलग खबर के साथ जमीनी हगीकतों के साथ शुक्रीए